भारत एक ऐसा देश जहाँ पे अलग जाति, अलग धर्म, अलग भाषा, अलग अलग संस्कृति के लोग आपको इस पूरे देश के चप्पे चप्पे में मिलने वाले हैं। हम सबसे अलग हैं, हमारी प्रॉब्लम्स भी बहुत अलग। अगर मैं स्पेसिफिकली इंडिया की बात करूँ तो इंडिया में flight travel was considered as a luxury, but IndiGo ने आने के बाद इस पूरे थ्योरी को ही पलट के रख दिया। बिकॉज इंडिगो ने क्या किया, एक कॉमन मैन को भी फ्लाइट ट्रैवल कराया। So hey guys, welcome back to a new video. आज के वीडियो में जो है मैं आपको बताने वाला हूं about the IndiGo's revised baggage policy. And let me tell you कि ये जो इन्फॉर्मेशन है ये मेरे चैनल पे एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन है। आप पूरे यूट्यूब को उठा के देख लो, आपको कहीं पे भी ये इन्फॉर्मेशन नहीं मिलने वाली है। अब देखो क्या होता है ना कि हम जब कभी भी फ्लाइट ट्रैवल कर रहे होते हैं तो हमारे दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चंस हो रहे होते हैं कि आफ्टर ऑल हम क्या करेंगे, क्या नहीं करेंगे, कैसे होगा, कैसे नहीं होगा, कितने केजीज के बैग्स अलाउड हैं, कितने बैग्स अलाउड हैं, नहीं अलाउड हैं। एंड साथ ही साथ अभी जो कोरोना वाला सीन हो गया है इसके बाद तो ऑफकोर्स और ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटीज़ बढ़ गए हैं। तो अगर आप फर्स्ट टाइम ट्रैवल कर रहे हैं तो आपको पता ही नहीं होगा कि कहाँ से स्टार्ट करना है, कहाँ से क्या करना है। सो, इस वीडियो में मैं सब कुछ बताऊंगा, बट जो मेन फोकस रहेगा that will be on the baggage policy of IndiGo. So without any delay let's begin with today's video. Video start करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं आज एक बहुत ही अमेजिंग ऐप के बारे में जिसका नाम है Flight radar 24। अब क्या होता है कि हम मान लो कि कभी अपने रिलेटिव्स को एयरपोर्ट पे रिसीव करने जा रहे होते हैं या फिर हम कुछ कर रहे होते हैं तो हम लोग को क्या सहारा लेना पड़ता है, जो थर्ड पार्टी ऐप्स हैं हमको उनका सहारा लेना पड़ता है चेक करने के लिए कि whether the flight has landed और नॉट। अगर वो उसका भी सहारा नहीं है तो हमको सिर्फ एयरपोर्ट पे जाके जो स्क्रीन्स लगे रहते हैं वो देखना पड़ता है। बट Flight radar 24 जो है ये क्या करता है, this is an integrated website जो कि आपको एविएशन से रिलेटेड हर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा। एक फ्लाइट ट्रैवल से related everything everything that you need. ये आप जैसे एविएशन लवर्स के लिए एक बहुत ही कमाल की चीज़ है। आप यहाँ पे किसी भी पर्टिकुलर एयरपोर्ट को सिलेक्ट करके वहाँ के टोटल डिपार्चर्स, वहाँ पे कितने रनवे हैं, type of runway, you you'll get to know each and everything. कितने एयरक्राफ्ट्स ऑन ग्राउंड है, कितने एयरक्राफ्ट्स अराउंड द एयरपोर्ट हैं। साथ ही साथ अगर आपको कोई भी फ्लाइट को ट्रैक करना है तो या तो आप उसको फ्लाइट रूट से ट्रैक कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल में दिया हुआ है कि आप डिपार्चर सिटी, अराइवल सिटी आप डालो, उसके बाद आपको फ्लाइट रूट्स दिखेंगे, आप उससे कर सकते हो। या तो फिर आप फ्लाइट नंबर से भी सिलेक्ट कर सकते हो कि जैसे मैंने यहाँ पे एक फ्लाइट नंबर डाला है तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स दिख गई हैं कि ये फ्लाइट कब कब कहाँ कहाँ के लिए ऑपरेट हुई है।
एंड जो आने वाला दिन है उसमें भी कहाँ ऑपरेट होगी। एंड साथ ही साथ अगर आपको ये भी नहीं करना तो अगर आपको फ़्लाइट का रजिस्ट्रेशन पता है तो आप उसको रजिस्ट्रेशन से भी सर्च कर सकते हो कि अभी करंट स्टेटस क्या है फ़्लाइट का। यहाँ पे जो सबसे बेस्ट चीज़ मेरे को लगता है वो होता है लाइव ट्रैकिंग। मतलब जैसे ही आप Flight नंबर एंटर करते हो या फिर रजिस्ट्रेशन एंटर करते हो, आपको उस पर्टिकुलर फ़्लाइट का सारा डिटेल्स मिल जाएगा। कितने बजे डिपार्चर हुआ, कितने बजे एस्टिमेटेड अराइवल है, क्या एक्चुअल अराइवल होने वाला है अकॉर्डिंग टू द ऐप, क्या है उसका flight route, each and everything. So guys, description box में लिंक दिया हुआ है, जाके इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड करो। और अभी आता हूं मैं अपने वीडियो के मेन टॉपिक पे। सिंस ये वीडियो बैगेज पॉलिसी के ऊपर है तो मैं जस्ट आपको एक छोटा सा जिस्ट बता दूं कि अभी जो है पोस्ट कोरोना हम लोग क्या चीज़ें फॉलो कर रहे हैं एयरपोर्ट पे, जिससे आपका जो ट्रैवल है वो काफ़ी स्मूथली आप प्लान कर सकें। So starting off first, you have to reach the airport two to three hours prior. Now why two to three hours prior? Because अभी जैसा हालत है, अभी सोशल डिस्टेंसिंग का फॉलो हम लोग कर रहे हैं, बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो कर रहे हैं। सो, उसके वजह से जो पूरा प्रोसेस है, पूरा काम जो है वो काफ़ी स्लो हो जाता है। तो इसीलिए आपको अपना Flight बोर्ड करने में कोई प्रॉब्लम नहीं हो, इसीलिए दो से तीन घंटे पहले आपको जो है एयरपोर्ट पे रिपोर्ट करने की हिदायत दी जाती है। पर खैर, जो लेट कमर्स होते हैं वो तो हमेशा ही लेट आएंगे, so no one can help. अभी आप एयरपोर्ट दो से तीन घंटे पहले पहुंच तो जाओगे, लेकिन आपको करके आना होता है घर से होमवर्क। अब वो होमवर्क क्या है? तीन चीज़ें हैं जो आपको घर से करके आने होते हैं। सबसे पहला है आपको अपना वेब चेक इन कर लेना होता है। वेब चेक इन का बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है यार। आप जैसे अपना पीएनआर नंबर डालोगे वहाँ पे आपको वेब चेक इन का एक पॉपअप मिलेगा, तो आप वहाँ से अपना वेब चेक इन कर सकते हो। आप अपना ई बोर्डिंग पास ले लो वहाँ से। Second thing is self health declaration form. एक ऑनलाइन आपको फॉर्म मिलेगा, आप वो फॉर्म फिल कर लो एंड उसको ऑनलाइन पोर्टल पे सबमिट कर दो। एंड साथ ही साथ उसका एक प्रिंटेड कॉपी भी अपने पास रखो ताकि आपको जो है एयरपोर्ट पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो। And third is the baggage tag. आप बैगेज टैग प्रिंट करो, अपने बैग के साथ अटैच कर दो। अगर आपके पास फिजिकली बोर्डिंग पास या फिर बैगेज टैग नहीं है तो आप एयरपोर्ट पे आके अपना जो digital, because India is going digital, तो अपना डिजिटल बोर्डिंग पास दिखा के भी आप एयरपोर्ट पे चेक इन कर सकते हैं। एंड uh, साथ ही साथ जो आपके बैगेज टैग है, या तो वो आप काउंटर स्टाफ को बोल सकते हैं, काउंटर स्टाफ आपकी हेल्प कर देगा, या फिर जो सेल्फ चेक इन कायस्क होते हैं आप वहाँ पे भी जाके अपने बैगेज टैग को प्रिंट कर सकते हैं। तो आपने लगा लिया अपना बैगेज टैग, आपने अपना होमवर्क भी कर लिया, you did everything perfectly. अभी मूविंग ऑन, आप चेक इन काउंटर्स पे पहुंचे, you have to give your bag. यहाँ पे आता है इस वीडियो का मेन पार्ट। अगर आपने अपना टिकट्स पढ़ा है तो वहाँ पे सिंपली लिखा रहता है कि only one check in bag is allowed, but then we have lovely passengers. अब वो क्या करते हैं, पूरे खानदान का बैग लेकर आ जाते हैं, बट कंबाइंड वेट जो रहता है that is only twenty kgs. So there are two to three bags with different different items, but the weight is only twenty kgs. So Indigo ने अभी रिवाइज्ड बैगेज पॉलिसी एक किया है, जिसके वजह से अगर आपके पास एक से ज़्यादा चेक इन बैग होते हैं तो आपको seven hundred and fifty rupees pay करना पड़ेगा as a handling charges. Yes, you heard it right, seven hundred and fifty rupees per bag. So अगर आपके पास टोटल दो बैग हैं एंड दोनों का वेट मिला के हो रहा है suppose twenty K Gs, so you have to pay only seven fifty rupees. But अगर आपके पास तीन बैग हैं तो you have to pay fifteen hundred rupees extra. वो जो दो बैग आपके एक्स्ट्रा हैं, भले ही तीनों का वेट मिला के ट्वेंटी के जीज क्यों नहीं हो रहा हो, but you have to pay seven hundred fifty rupees extra for the each baggage that you are carrying. इसके पीछे का जो रीज़न या फिर जो वजह मेरे को समझ में आया वो सबसे पहला है कि एकदम से मिनिमम कॉन्टैक्ट हो सके। सेकेंड थिंग is, अगर आप किसी भी एयरलाइंस को देखें तो एयरलाइंस जो है कार्गो के वजह से बहुत ज़्यादा स्मूथली चलती है। Because of cargo the main chunk of the revenue that is being generated from cargo itself. एक एग्जांपल आपको देता हूँ छोटा सा। Suppose there are 50 passengers on a particular flight and they are carrying suppose two bags each, तो that makes it 100 bags. अभी पहले का जो पॉलिसी था उसमें था कि आप लेके जा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, because operations were quite normal, so that that was not a problem. तो 100 बैग जा रहे हैं तो कार्गो कितना ही जाएगा, ज़्यादा कार्गो नहीं जा पाएगा। But suppose if 50 passengers are carrying only one baggage, only one check in bag, तो ओनली 50 बैग्स। अभी जो बाकी बचे कुछ 50 बैग का जगह है उसके जगह पे कार्गो जा सकता है ना, तो जितना वो 50 बैग से रेवेन्यू नहीं होगा उससे ज़्यादा उतने कार्गो से रेवेन्यू हो जाएगा पर्टिकुलर एयरलाइंस को। And let me tell you, an airlines can only survive if it is having its cargo operations. आपने देखा होगा कि पूरे लॉकडाउन के टाइम पे भी जो लॉजिस्टिक्स या फिर कार्गो जो भी एक जगह से दूसरी जगह इमरजेंसी मेडिकल सप्लाईज हो रहे थे, that was helping the airlines to generate revenue, as simple as that. जो टिकट्स हम सेल करते हैं पैसेंजर्स को वो ठीक है, that also contributes to the revenue of the airlines, but cargo plays a very vital role. So इसीलिए if you want to take another bag तो आप सेवन फिफ्टी रुपीज़ दो, आप लेके जाओ, so that will help the airlines to generate revenue, as simple as that. अभी इसी के साथ साथ एक और इशू जो रहता है वो रहता है कि वेट अगर बीस किलो से ज़्यादा हो रहा है तो पहले जो इंडिगो का एक पॉलिसी था उसमें था कि you have to pay four hundred rupees per K G, but अभी जो है that has been revised and now you have to pay five hundred rupees per K G. Yes, it has been revised and it's five hundred rupees per K G. अब इसके पीछे का भी जो लॉजिक मेरे को समझ में आया वो ये है कि पहले एयरपोर्ट पे बहुत सारे स्टाफ काम करते थे। सो, क्या होता था कि एक बैग को दो लोग मिलके उठा लिए, suppose if it's a heavy bag, but अभी क्या है मिनिमम स्टाफ हो रहा है, तो इसीलिए ये किया जा रहा है कि आप सिर्फ ट्वेंटी के जीज तक ही कैरी कर सके, ताकि एक जो हेल्पर है उसको बहुत आसानी से आपका बैग उठा के वो जहाँ कहीं भी रखना होगा वो रख दे। So that could be a reason जो मेरे को समझ में आया। अभी ये ये था इस पूरे वीडियो का मेन टॉपिक। अभी जस्ट इसको एंड करने के लिए मैं आपको आगे का भी बता दूं कि आपको कैसे क्या अपना स्क्रीनिंग वगैरह कराना है। तो आपने अपना बैगेज ड्रॉप कर दिया चेक इन काउंटर्स पे, एंड ये चेक इन काउंटर्स जो है वो एक घंटा पहले क्लोज हो जाता है। सो मेक श्योर कि आप 60 मिनट्स पहले ही आप अपना सारा सब कुछ चेक इन कर दें। अभी चेक इन करने के बाद आप जाते हैं अपना स्क्रीनिंग के लिए, जो कि CISF करता है। तो स्क्रीनिंग का बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है, आपके पूरे बॉडी पे मेटल कहीं पे भी नहीं होना चाहिए। बेल्ट हो गया, शूज़ हो गया, या फिर वॉचेस हो गए, कहीं पे भी कुछ भी मेटल का नहीं होना चाहिए। आपने अपना स्क्रीनिंग कराया, after screening you proceed towards your designated boarding gate. आप बोर्डिंग गेट पे जाइए, वहाँ पे जो है अभी एक और चीज़ होता है कि वहाँ पे आपको एयरलाइंस की तरफ से पीपी किट्स प्रोवाइड किए जाते हैं। जितने भी मिडिल सीट्स वाले लोग होते हैं ना, suppose in a narrow bodied aircraft like A three twenties and A three twenty one, उसमें क्या होता है थ्री बाई थ्री की कन्फिगरेशन होते हैं कि मतलब alpha bravo Charlie delta echo fox. तो जितने भी ब्रावो सीट्स वाले एंड एको सीट्स वाले होते हैं उन सभी को एक प्रॉपर पीपी किट, एक पूरा गाउन पहनाया जाता है, ताकि जो आसपास के पैसेंजर्स हैं उनके साथ वो कॉन्टैक्ट नहीं हो सके। और साथ ही साथ सारे के सारे जितने भी लोग ट्रैवल कर रहे होते हैं उस पर्टिकुलर एयरक्राफ्ट में, उन लोगों के लिए फेस शील्ड एंड सैनिटाइजर्स और मास्क बहुत ही कंपलसरी कर दिया जाता है, और वो सारी चीज़ें जो है एयरलाइंस खुद से प्रोवाइड करती है। तो बस आपको जाना है, अपने सारा चीज़ें कलेक्ट करना है। उसके बाद बोर्डिंग गेट पे जो मशीन रखा रहता है, आपको अपना बोर्डिंग पास लेके जाना है, उस मशीन पे स्कैन करना है। Once you scan it, your thing is done. आप पर्टिकुलर एयरलाइंस के डेटा में आ गए कि हाँ mister X Y Z has cross the boarding gate. उसके बाद you can board a flight and you can have a safe journey. So that's it in this video. I hope ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और वाइटल इन्फॉर्मेशन मैंने आप तक uh, पहुंचाया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो गाइस प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, शेयर कर देना उन लोगों को जो कि अभी रिसेंटली ट्रैवल करने वाले हैं। Thank you.